पूरा मंदिर परिसर गुंज उठा बता दे कि आज जो सावन की आखरी सुमवारी है और यहीं जो है शिप भक्तों के लिए बेहत खास है उनके अंदर एक अलग ही उच्साह और उमंग देखने को मिल रहा है जहां पर आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कैसे बाबा शिप के जो भक्त है वो शिप भक्ती में लिन दिखाई दे रहे हैं तो चलिए एक बार खबर को विस्तार से देखते हैं कि किस तरीके से बाबा के दर्शन को शिवालियों में जो है शिप भक्त उमर पड़े हैं उत्तर बिहार का बाबा धाम कहे जाने वाले मुजफरपूर के गरिबनात मंदिर में सावन की अंतिम सुंबारी पर जलाभिशेक करने के लिए कावडियों की भीर उमरी और आधी रात को बोलबं के जैकारे से मंदिर परिसर गुंज उठा कावडिया भोले बाबा के नाम का जैकारा लगाते हुए मंदिर पहुचे और हजारों शधालूओं ने जलाभिशेक भी किया रविवारात बारह बसते ही बाबा का जलाविशे करने के लिए मंदिर में शधालूं की भीर उमर पड़ी और मंदिर में सेवा दल और पुलीस बल पूरे तरीके से मुस्तहद दिखाई दिये शधालूं ने बाबा का जैघोश करते हुए भक्ती भाव से पूजा अर्चना कर शिवलिंग पर अरगा के माध्यम से जल और दूध अरपित किया पूरा शेत्र और मंदिर परिसर हरहर महादेव और बोलबं के जैघोश से गुझाएमान हो गया मंदिर परिसर में सुरक्षा के व्यापक इंतिजाम भी किये गये थे मंदिर के प्रधान पुजारेविनैपाठक ने बताया कि सावन की आठवी सुमबारी पर हज्जारों शधालों ने जलाभिशे किया है आखरी सुमबारी पर कैसा रहा भक्तों का कि आठवी ना कंए आठवी सुमबारी कंए और आठवी सुमबारी के साथ साथ आठ प्रदूस की है जो भक्ति महागे के भक्त है इस सावन भर्पीजा ने एक ते हैं और आज कि इने वह जैंच परालेते हैं किसी किसी वाले में पर दोगा है, तो पुड़े महिने पर खालगा होगा, क्या कि है कि अग प्रदोस में 100 प्रदोस है, तो फावन महास में बहुत कम परता है अग्सों प्रदोस है, और आठी समारी को पडिये, चादे सावन की परिश्चुप बढ़ी है, और अवरी एक तु तो जैसा कि आप सुन पा रही है कि कैसे शिभख्ती में तमाम शिभख्त जो है डूबे हुए दिखाए दिए हैं, और बताने कि कल रात इसने ही शिभख्तों का हुजूम जो है इस मंदिर में उमर पड़ा, जैसा कि आप जानते हैं, कि मुजफरपुर का गरिवनाथ मंदि जो है काफे ज़्यादा विख्यात है और बिहार में इसका महत्व भी काफे ज़्यादा है जहां पर अहर सुम्बारी को बाबा भूलेनात के भक्त जो है दर्शन के लिए जरूर आते हैं, फिलाल इस वक्त के खवर में इतना ही और भी ऐसे ही तमाब वीडियोज अपडेट झाल